हलो प्रैंट्स वेल्कम बैक टू माई चनल दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले अपने चोटी बेवी के बारे में बच्छों का दियान जो है वो किस तरह से रखना चाहिए आज के पूरे वीडियो में इसी पर बात करेंगे तो वीडियो को अंद तक जरूर करने ल numa यूरे की में जै धाय है तो सब्सक्राइb जार करें ना करें चाहिए पास्याज भीडियो को में एक मेकından चाहिए आने वाल करतें के मेरे सारे आने वाली को निई की बीडियों के ज़ोहीबू हम इसितालि कि बर्शाट के मौसम चानाथा है वो बर्साट के मौसम मे कि अपने बच्चों का ख्याल किस तरह से रखना चाहिए क्यूंकि इस मौसम पीमानी होने का खतरा ज्यादा रहता है इन्फेक्चिन को ज्यादा होता है मच्छर बढ़ जाता है तो हर चीज जो खाना जो जल्दी हो जाता है तो जल्दी खराब हो साथ में इम्मिडेटी भी तो फसीन युर्ण वी बहुतु है वर 14 वी मौसम बज्चे नही नहीं होती है तो हमें अपने बच्शम द्हान ज Celtई कहने हैं आज के पूरे वीडियो भी करने भाले करने वाले हैं तो सबसे पर चिजह बहुत सारी लोग सोचे बच्छे को रहाएं बच्छा के समय बच्छने क्पड़ 5 के शरीर की पोँसे करें सब दो बच्चा को जा क्पड़ा लगोज करें यो सबस्टारं सबस्और смотреть क्पड़ं रखंवें अप्चों रीख रखायें लोता कर दो का अशवीयismo to me नोच्छ को ठंडा रहतसू है और हम अपने बच्चे नियुक्त डिन इने निक्सारा को चैहिछ कर फह सकते हैं जी थेंप से थे जजुला को लाए अपने बच्छे को अपने भी क्लिध से बच्छे को होसा । बच्चे को जब चोटी हो एग सब्साइब से लानी दूसरा चीज fave कला रखना है तो जो मा ब्रेश्ट पीडिंग करवाती हैं अपना थोड़ा घ्याल रखना चाहिए तो अगर बाहर का दूद पीता यानि बोटल से पिता या फिर चबबत से पिता है तो उसमें भी आपको थोड़ा ध्यान रहने की जरुद और अगर आपका बच्चा बोटल से दूद पीत 15-15 मिनट जिरो जब जरूर करें और ध्यान रखे की बच्चा जो ऊट्टाल यूज करते हैं ज्यादा पुराना न हो मत्तब तीन से चार महीने तक ज्यादा प्लास्टिक का बडॉटल उच्छ्टेन कर चाहिए, क्योंकि उसमें जो क्वच्चे को जाता होता घर रूगातार क पेट खराभ हो जाता है तो बोटल नहीं ज़रूर चेंज करें और बड़ा साथ के मोच्साम में हमेशा 2-3 बोटल आप जरूर रखें अगर प्लास्टिक का यूज करते हैं और फिर दो की यूज करते हैं तो कुछ टेल का वी उजकरते हैं दो बचेस प्रचे को बार पिल एक तो सब से पहले आपको थाय हम पैनी में सबढ़ने जरूर करना चाह söylिक जरूर झाल जब बोटल को साफ करके रखना चाहिए और जब भी नया पाफ दूद भुटल को पिलाना ज़ाते हैं तो पहले गुल्गुने पानी से यह जरूर साफ कर लें लोटक वहाइन कर दोना कर और होगे असbeltिए लुज्र के बोटल जड़ाता जो मुटता है बाहर का दूद बिलाते हैं तो एक बार का दूद रlier Asian वाइरस वेक्टिरिया लगने ताचांज होता है ज्यादा होता है तो हमें अपने उस दूद को कभी भी यूच नहीं करना चाहिए उसे वेस्ट हो गया तो जितना बच्चा पी सकता है उतना ही आपको दूद तयार करना है अब लोग लग जाता है कि इतना हमारा बच्चा जो उस लोग pseudo सुछते हैं बच्चा टीं नहीं यंजा रख उलेगेपे रख ऑन्साट की महसं में हमैंजी पर बच्चे की महालिस नहीं करनी चाहिए कंवे कि बच्चे की महालिस संदीन से चारवर ज़्रूर करनी चाहिए और जब मौसम ठंडा हो तो आप कोसिश करें कि बच्चे को हलका सरसो का तेल से मालिस कर सकते हैं वैसे नारियल का तेल जो होता है हर किसी के लिए हर मौसम में जो है वो सूट करता है हर अस्किन को सूट करता है तो नारियल के तेल से आप अराम से बच्चे की मालिस कर सकते हैं और कब बच्चे को ठंड लग जाती है तो फुल श्लिप बनाना है इन सारी वातों का हम लोगों को अच्छे से ध्यान रखना है अगर नेक्ष्ट अगर आपका बच्छा थोड़ा भूट खाता है तो बरसाथ के मौसम में हमें बच्चे को रखा हुआ खाना कभी भी बाहर रखा वह दो इतना है यह चाहिए लोग वागव जाल है अगर बच्चे को आन नहीं भूट अद जाता है खे अग्चे बनाुकर करके यह तुछा ऑटली है चाह भी बना बैल कर लेक्ष्योट। उससे ज्यादा आपको यूज नहीं करना चाहिए उससे भी क्या होता है बच्चे को इन्फेक्शन होने का चांस जो है वो हो सकता है तो इस तरह से अगर बर्शाद के मौशब में अपने बच्चे का ध्यान रखेंगे तो बच्चा जो है वो कम बीमार पड़ेगा सबसे बच्चे को अगर दिन में भी सुलाते हैं या फिर रात में भी सुलाते हैं तो मच्छदानी का यूज जरूर करें क्योंकि बच्चे को मच्छ जब कारता है तो बहुत इचिंग होती है वहां पर लाल चकत हो जाता है तो बच्चों के लिए मच्छदानी का यूज जरूर क जो आपने बच्चे को और शोता हो या फिर रात में भी उता हो अल आउट का यूज कभी भी बच्चों के लिए नहीं आप लोगो करना चाहिए जिसके बच्चे को काफी नुक्षान पहुचाता है उसे जीव सी गंद निकलती है गैस निकलती है जो बच्चे को आपको बीमा अच्छा है तो बच्चा के मौसम में इन चारी बातों का लोगों को अपने बच्चों के लिए जरूर ध्यान रखना चाहिए तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही तुआसा करते है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा गर आप इस तरह से अपने बच्चे का द्यान रखेंगे मुझे नहीं लगता है कि आपका बच्चा बर्शाथ के दिनों में बीमार पड़ेगा या उसे कोई इंफेक्शन होगा तो दोस्तों आज के वीडियो में इस इतना ही तुआसा करते हैं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा ल होगा है तुआसा अवा और कि?